इस लेक्चर में Mass Extinction के बारे में डिस्कस करेंगे। ये रिसेंटली न्यूज में है, एक रिसेंट स्टडी हुई है इसके बारे में, कितने प्रकार के अभी तक कितने टाइप्स के Mass Extinction हुए हैं और ये कौन सा Mass Extinction चल रहा है, सारी डिटेल जानेंगे। देखो, Mass Extinction का मतलब होता है, पहले एक्सटिंक्शन का मतलब जानो, लुप्त होना, कोई चीज़ गायब हो गई। मान लो पहले कोई प्राणी रहते थे और वो गायब हो गए। जैसे आपने सुना होगा न्यूज़पेपर में पढ़ते हो कि बहुत सारी प्रजाति पहले रहा करती थी लेकिन अब वो लुप्त होती जा रही है, उनका एक भी स्पीसीज नहीं बचा। मान लो ह्यूमन, पूरा ह्यूमन की प्रजाति मान लो सारी खत्म हो जाए, सारी मर जाए, प्रलय आ जाए, तो ये क्या हो गया, Mass Extinction, यानी कि एक साथ सारे पीपल या बहुत सारे 80%, 85%, 95% लोग मर जाएं, या प्रजाति कोई मान लो 90% शेर है, लायन है, वो मर जाएं। या फिर मान लो लियोपार्ड के बारे में एक स्टडी हुई थी, अभी हमने करंट अफेयर के सेशन में पढ़ा था कि लियोपार्ड क्या है, नॉर्थ इंडिया से खत्म हो जाएंगे। तो ये क्या है, ये भी एक तरह से Mass Extinction है, लुप्त हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे एक कहीं से भी। तो Mass Extinction की एक रिसेंटली पेपर पब्लिश हुआ है, एक स्टडी अध्ययन पब्लिश हुआ है, रिसर्च, एक इंटरनेशनल जर्नल है, एक पत्रिका होती है, जैसे पत्रिका पर मंथ आती है, जैसे ये मंथली या फोर्टनाइटली 15 दिन में या सप्ताह में जैसे भी, एक इंटरनेशनल जर्नल है जिसका नाम है nature, nature geoscience. Nature geoscience में ये पब्लिश हुआ है। इसने नए कारण बताए, न्यू रीजन बताए कि पहला जो Mass Extinction हुआ था, कि पहली बार जब बहुत सारे, मतलब बहुत सारी प्रजाति लुप्त हो गई थी हमारी अर्थ से, उसका कारण क्या था, ये कारण कुछ नए कारण बताए इसने, इसलिए इस न्यूज में आया। तो फर्स्ट जो Mass Extinction है उसे देखो लेट ऑर्डोविशियन Mass Extinction के नाम से भी जानते हैं, ये नाम आपको याद रखने पड़ेंगे। पहला जो Mass Extinction है उसका नाम लेट ऑर्डोविशियन Mass Extinction भी कहा जाता है। इसने ये कहा है, इसने नोट किया है कि जो कूलिंग क्लाइमेट था, पहले जब क्लाइमेट कूल हो रहा था, यानी कि ग्लोबल वार्मिंग नहीं हो रही थी, ग्लोबल कूलिंग हो रही थी, अर्थ का जो एवरेज टेम्परेचर घटता जा रहा था, ये चेंज हुआ था, इसकी वजह से ओशियन सर्कुलेशन पैटर्न चेंज हो गया था। जो ओशियन का सर्कुलेशन पैटर्न है ना, जैसे ये ओशियन है, समुद्र है, समुद्र का जो पानी है घूमता है, जैसे ये इक्वेटर लाइन है, मान लो ये इक्वेटर लाइन यहाँ से इस तरफ घूमता है, इस तरफ ऐसे घूमता है, ये यहाँ से क्लॉकवाइज और इधर एंटी क्लॉकवाइज सदर्न हेमिस्फीयर में, यानी कि दक्षिणी गोलार्ध में, और नदर्न हेमिस्फीयर यानी कि उत्तरी गोलार्ध में क्लॉकवाइज, यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज, जैसे घड़ी घूमती है ना इधर इधर इधर, ऐसे क्लॉकवाइज घड़ी की दिशा में, घड़ी की विपरीत है एंटी क्लॉकवाइज, घड़ी की विपरीत दिशा में। तो ये जो सर्कुलेशन है, ये ओशन का सर्कुलेशन चेंज हो गया था जब कूलिंग पीरियड चल रहा था, ऐसा कुछ स्टडी में बोला इस जो पेपर पब्लिश हुए हैं। इसकी वजह से क्या हुआ, जो ऑक्सीजन का फ्लो है, जो वाटर में ऑक्सीजन रहता है, ऑक्सीजन का जो फ्लो है उसमें डिस्ट्रप्शन हो गया था, वो सैलो सीज की बजाय डीपर ओशन में चला गया। जो ऑक्सीजन है, सैलो सी का मतलब कम गहरा पानी, समुद्र, कम गहरा समुद्र, उसमें से गहरे समुद्र में चला गया। इसकी वजह से क्या हुआ, क्योंकि देखो प्राणी अधिकतर रहते हैं सैलो सी में, जहाँ पे कम पानी होता है, मान लो ये सारा समुद्र है, यहाँ पे नीचे मान लो 1 किलोमीटर नीचे ही लैंड, लैंड आ गई, भूमि आ गई, और यहाँ पे समुद्र ऐसा है 10 किलोमीटर 5 किलोमीटर ऐसे भूमि है। तो जो सैलो सी है जहाँ पे कम पानी है वहाँ पे प्रजाति जो रहती है, लेकिन ऑक्सीजन चला गया कहाँ पे, मास, ये ओशन सर्कुलर पैटर्न चेंज हुआ, मान लो पानी घूमता था कैसे, उसका सर्कुलर पैटर्न चेंज हो गया। अब ये यहाँ से जो ऑक्सीजन है, जो मान लो ये यहाँ पे कुछ कम गहरा पानी है, यहाँ पे डीप पानी है समुद्र में, यहाँ पे बहुत ज़्यादा डीप है, गहरा है, यहाँ पे कम गहरा है, सैलो है, यहाँ से ऑक्सीजन चला गया, ट्रांसफर यहाँ हो गया, यानी कि ए से बी की तरफ ऑक्सीजन चला गया। अब भाई साहब जब ऑक्सीजन नहीं बचेगा तो इन पानी वाले प्राणी को भी तो ऑक्सीजन चाहिए जीने के लिए, और जब ऑक्सीजन नहीं बचा तो क्या हो गया, Mass Extinction, यहाँ की प्रजाति लुप्त हो गई, मर गई। तो ये Mass Extinction हुआ मैरीन क्रिएचर का। मैरीन मतलब समुद्र में जो प्रजातियां क्रिएचर हैं उनका Mass Extinction हो गया, इसकी वजह से ये कुछ रीजन बताए हैं। तो Mass Extinction का मीनिंग क्या हुआ, अभी तो ऊपर डिस्कस किया, वही लिखा है, एक बार पॉज करके पढ़ लो आप। ये ऐसा इवेंट है जब कोई स्पीसीज खत्म हो जाए फास्टर देन दे रिप्लेस्ड। देखो एक चीज ये होती है कि मान लो पहले ऐसा मानते हैं, ऐसी थ्योरी है, पहले बंदर था, बंदर से आदमी बन गया, आदि मानव बना, आदि मानव से आदमी बन गया, तो ऐसे रिप्लेस होता चला गया, रिप्लेस हुआ कि एक की जगह पे दूसरा प्राणी आ गया, दूसरे प्राणी की जगह पे तीसरा प्राणी आ गया, तो इवोल्यूशन हो गया, होता गया। तो ये तो इवोल्यूशन है, लेकिन ऐसा है कि रिप्लेस होना अलग बात है, जब रिप्लेस होने से ज़्यादा फास्टर तरीके से कोई प्रजाति लुप्त हो जाए, खत्म हो जाए, गायब हो जाए, तो उसको क्या बोलेंगे, Mass Extinction, मतलब प्रजाति खत्म होगी, एक्सटिंक्ट हो गई, Mass Extinction हो गया। ये यूजुअली देखो 75% के लगभग जब वर्ल्ड के स्पीसीज लॉस्ट हो जाते हैं तब शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में, लगभग शॉर्ट पीरियड कितना है, 2.8 मिलियन ईयर्स से कम साल में, एक मिलियन में 10 लाख होता है, तो आप इसे 10 लाख से मल्टीप्लाई करोगे तो आ जाएगा लगभग ये, ये आ जाएगा लगभग 2 करोड़ 80 लाख, 2 करोड़ 80 लाख सालों से कम समय में अगर 75% स्पीसीज, मान लो यहाँ पे 100 स्पीसीज रहती हैं अलग-अलग, एक सांप की स्पीसीज मिलती है, लायन की, टाइगर की, लेपर्ड की, या बिल्ली की, या बंदर की, ऐसी 100 स्पीसीज मिलती हैं। और ये 2.8 करोड़ से कम साल में अगर उनमें से 75% प्रजाति लुप्त हो जाए तो इसको बोलेंगे Mass Extinction हो गया, कि अब केवल 25% ही प्रजाति बची है भाई साहब इनकी, क्योंकि 75% तो लुप्त हो गई, एक्सटिंक्ट हो गई, तो इसे बोलेंगे Mass Extinction. तो ये दोनों आपको लाइन याद रखनी है, 75% वाली 2.8 मिलियन ईयर्स वाला, और स्पीसीज जब फास्टर ज़्यादा तेज़ी से लुप्त हो जाए, बल्कि रिप्लेस होती है उससे ज़्यादा तेज़ी से। अब ये Mass Extinction अब तक कितने तरीके के हुए, कितने टाइप के हुए हैं? देखो 5 Mass Extinction हुए, पांचों को हम पढ़ेंगे। पहला है फर्स्ट Mass Extinction, इसको ऑर्डोविशियन Mass Extinction भी बोलते हैं। ये लगभग 445 मिलियन ईयर्स एगो पहले हुआ था और इसमें लगभग जो स्पीसीज लुप्त हुई थी वो 85% लुप्त हो गई थी, यानी कि 75% से ज़्यादा ही चाहिए हमें तो उसी Mass Extinction बोलेंगे। और यहाँ इसमें कितना हुआ, 85% लुप्त हो गई।
दूसरा हुआ सेकंड Mass Extinction, इसे डेवोनियन Mass Extinction भी बोलते हैं। ये लगभग 375 मिलियन ईयर्स एगो पहले हुआ था, मतलब इसके बाद हुआ था सेकंड वाला, फर्स्ट के बाद। तो इसमें लगभग जो वर्ल्ड की स्पीसीज है वो 75% लुप्त हो गई थी, गायब हुई थी। थर्ड Mass Extinction है पर्मियन Mass Extinction, इसमें 250 मिलियन ईयर एगो पहले हुआ था ये। इसे ग्रेट डाइंग भी बोलते हैं क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा स्पीसीज लुप्त हुई थी। 95% ऑल स्पीसीज गायब हो गई थी, लुप्त हो गई थी, मर गई थी, एक्सटिंक्शन हो गया था, सिर्फ 5% ही बची थी। फिर भाई साहब पॉपुलेशन और बदलती गई, बढ़ती गई। फिर फोर्थ Mass Extinction हुआ, इसे बोलते हैं ट्राइसिक Mass Extinction भी बोलते हैं, और ये 200 मिलियन ईयर्स एगो पहले हुआ था। 80% इसमें अर्थ की स्पीसीज खत्म हो गई थी। और इसमें देखो कुछ डायनासोर, जो डायनासोर के बारे में आपने सुना होगा, पढ़ा होगा, बड़े-बड़े प्रजाति हुआ करते थे, ये भी एनिमल था एक, वो डायनासोर भी इसी टाइम पे लुप्त हो गए थे। नेक्स्ट है कि फिफ्थ Mass Extinction, इसे क्रेटासियस Mass Extinction भी बोलते हैं, लगभग पैंसठ मिलियन ईयर्स एगो पहले हुआ था ये। और इसमें लगभग जो नॉन एवियन डायनासोर थे, एक तो देखो डायनासोर दो तरीके थे, उड़ने वाले भी, नहीं उड़ने वाले भी। इसमें नहीं उड़ने वाले डायनासोर भी लुप्त हो गए थे, मर चुके थे, उनकी पॉपुलेशन सारी खत्म हो गई थी। अब लेटेस्ट जो फाइंडिंग है उसमें क्या है, देखो न्यू एक्सप्लेनेशन ये बोला है कि नए अदर बहुत सारे रीजन ऐसे दिए गए हैं जो Mass Extinction के लिए, मतलब ये, ये कारण है, एक रीजन है Mass Extinction होने का। कुछ रिसर्चर हैं, उन्होंने ये नए इवेंट अभी दिए हैं। जैसे ट्रेडिशनल थॉट क्या थी, पहले ऐसे सोचते थे कि वॉल्केनिक इंड्यूस्ड ग्लोबल वार्मिंग हुई जिसकी वजह से ऑक्सीजन खत्म हो गया ओशंस में और उसकी वजह से इंटायर इकोसिस्टम खत्म हो गया। कहने का मतलब ये है, वॉल्केनिज्म आप जानते हो, अर्थ से जब भाई साहब निकलता है लावा वगैरह और उसमें आग भी निकलती है, मिनरल्स निकलते हैं, उसकी वजह से हीट भी निकलती है। हीट जब एटमॉस्फेयर में आएगी वातावरण में तो ग्लोबल वार्मिंग भी होगी। ग्लोबल वार्मिंग मतलब अर्थ का जो टेम्परेचर है, तापमान एटमॉस्फेयर का, वो धीरे धीरे बढ़ना, तो ये बढ़ा, इसकी वजह से ऑक्सीजन खत्म होता चला गया ओशियन में और बाकी के इन्वायरमेंट में, इसकी वजह से इकोसिस्टम सारे खत्म होते चले गए। इकोसिस्टम क्या है? इकोसिस्टम में भाई साहब कोई भी पर्टिकुलर एरिया जहाँ पे बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट साथ में रहते हैं। बायोटिक मतलब हो गए जीव, सजीव वाले, जैसे मान लो प्राणी है, जंगली जानवर, पेड़ पौधे। एबायोटिक हो गया मान लो सॉइल, मिट्टी, पानी, ये है जो ये न्यूट्रिएंट वगैरह, ये एबायोटिक साथ रहते हैं और एक पर्टिकुलर रीजन में यही क्या है, इकोसिस्टम। तो इकोसिस्टम खत्म होता चला गया इसकी वजह से, वोल्केनिज्म हुआ, ग्लोबल वार्मिंग हुई, फिर ऑक्सीजन खत्म हो गया, फिर ये इनका भी प्राणी भी लुप्त हो गए। ट्रेडिशनल थॉट ऐसी है, ऐसे मानते हैं। लेकिन अभी न्यू स्कूल ऑफ थॉट क्या बोलते हैं, देखो जो ऑक्सीजन का लेवल है वो कूलिंग क्लाइमेट में कूलिंग हुई, उसकी वजह से क्या है, कूलिंग क्लाइमेट में ऑक्सीजन का लेवल खत्म हो गया, मतलब ड्रॉप हो गया, कम हो गया। और जो ऑर्डोविशियन क्लाइमेट है या मेरियन, मेरीन बायो जियोकेमिकल साइकिल है, जियोकेमिकल मेरीन का मतलब समुद्र की कुछ बात हो रही है, बायो जियोकेमिकल साइकिल जो समुद्र की होती है, उसमें इस दौरान क्या हुआ, सी फ्लोर और अपर ओशियन में ऑक्सीजनेशन प्रोसेस में ये ग्लोबल कूलिंग हुई, ग्लोबल कूलिंग के रेस्पॉन्स में ये सब कुछ ऑक्सीजन खत्म हुआ। जो ऊपर हमने स्टडी की ना, ग्लोबल कूलिंग हुई, फिर ऑक्सीजन खत्म हो गया, ऑक्सीजन सैलो वाटर से डीप में चला गया, ये सब कुछ, इसी को डीप सी एनोक्सिया भी बोलते हैं कि क्या हुआ, सैलो वाटर से जो कम गहरा पानी है उससे ज़्यादा गहरे पानी में ऑक्सीजन चला गया, जिसकी वजह से लुप्त हुए, नए रीजन ये ढूंढे। यानी कि क्लाइमेट कूलिंग की वजह से न्यूट्रिएंट कूलिंग में चेंज हो गया। चेंज होने की वजह से प्राइमरी प्रोड्यूसर कम्युनिटी वो अफेक्ट हुई, जिसकी वजह से ये लेट ऑर्डोविशन Mass Extinction हो गया। ऑर्डोविशन फर्स्ट Mass Extinction को बोलते हैं, फर्स्ट Mass Extinction ऑर्डोविशन, उसी की बात हो रही है। तो पहले बताया जाता था कि पहले वोल्केनो फटा, ज्वालामुखी, उससे ग्लोबल वार्मिंग हुई, फिर ऑक्सीजन खत्म होता चला गया। लेकिन दूसरे कारण नया ये बताया है कि ग्लोबल कूलिंग हुई, जिसकी वजह से ग्लोबल कूलिंग की वजह से सेलो वाटर से पानी चला गया गहरे पानी में, कम गहरे पानी से ज़्यादा गहरे पानी में, और ये लुप्त हो गए। ये जो हमने कई बार डिस्कस कर चुके हैं। अब on going six Mass Extinction क्या है और इसके प्रभाव क्या है, इंपैक्ट, ये जानते हैं। अभी जो चल रहा है ना, अभी जो पीरियड वो चल रहा है सिक्स्थ Mass Extinction, मतलब छठा Mass Extinction चल रहा है करंटली जो चल रहा है। ये किसकी वजह से, इसका रीजन क्या बताया जा रहा है? इसका रीजन है ह्यूमन इंड्यूस्ड क्लाइमेट चेंज। मानव की वजह से क्लाइमेट चेंज, जलवायु परिवर्तन हो रहा है, जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग हो रही है ना। ग्लोबल वार्मिंग, अर्थ का टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, क्योंकि ग्रीन हाउस गैस इमिट कर रहे हैं प्राणी, लोग इंडस्ट्री बना रहे हैं, जिनकी वजह से धुआं निकलता है, कार्बन निकलता है, ग्रीन हाउस गैस निकलती है। ग्रीन हाउस गैस हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं क्या है, जैसे सी ओ टू है, कार्बन डाइऑक्साइड, सी एच फोर है, मीथेन, नाइट्रस ऑक्साइड है, कार्बन है, आपका वाटर वेपर है, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन है, ये ग्रीन हाउस गैस है। ओजोन भी अगर ट्रोपोस्फेयर में रहे तो ओजोन भी ग्रीन हाउस गैस का काम करती है। ग्रीन हाउस गैस इन्हें तब बोले जाते हैं जब इनके पास ऐसी कैपेबिलिटी हो किसी गैस के पास जो अर्थ के में एटमॉस्फेयर में टेम्परेचर एब्जॉर्ब कर ले, एब्जॉर्ब कर ले, सोख ले, अर्थ के टेम्परेचर को सोख ले। तो जब टेम्परेचर ये एब्जॉर्ब करेंगे तो एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर है जो वो बढ़ता चला जाएगा अर्थ के एटमॉस्फेयर का, और अर्थ का एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ना ही क्या है, ग्लोबल वार्मिंग। ग्लोबल वार्मिंग की वजह से क्या हो जाता है, क्लाइमेट चेंज। तो ये कैसे, किस इस सिक्स्थ Mass Extinction का नाम दिया गया है एंथ्रोपोसीन एक्सटिंक्शन। एंथ्रोपोसीन का मतलब होता है ह्यूमन के द्वारा कोई एक्टिविटी करी हुई, मानव के द्वारा, आदमियों के द्वारा कोई एक्टिविटी की हुई हो, तो ये एंथ्रोपोसोनिक यानी कि एंथ्रो-, एंथ्रोपोसीन एक्सटिंक्शन है। इसमें करंटली देखो ऐसा एस्टिमेट लगाया जा रहा है कि इसकी वजह से जो Mass Extinction होगा ना, बहुत ही ज़्यादा होगा, खतरनाक, क्योंकि केवल 2% जो जीव हैं वो ही बचेंगे और 98% जो प्राणी हैं वो मर जाएंगे, लुप्त हो जाएंगे, एक्सटिंक्ट हो जाएंगे। यानी कि एब्सोल्यूट जितना क्या है कि ये जो देखें तो एब्सोल्यूट नंबर ऑफ स्पीसीज है ये ग्रेटर देन एवर बिफोर है। इसमें क्या है, कहने का मतलब ये है, पहले जब जो प्रजाति हुई थी first Mass Extinction, second, third, fourth, five, उसमें जो प्रजाति रहती थी ना वो इतनी नहीं थी, यानी कि जितना अब है, समझ रहे हो। मतलब कहने का मतलब ये हुआ कि जो ये होगा, जो ये होगा Mass Extinction एब्सोल्यूट नंबर में अगर देखें तो वो सबसे ज़्यादा होगा इस टाइम पे, एब्सोल्यूट नंबर में। मतलब पहले जो प्रजाति मरे थे, मान लो पहले 100 प्रजाति गायब हो गए थे, तो अब 101 प्रजाति गायब हो जाएंगी, ज़्यादा होंगी, यानी कि ज़्यादा नंबर में गायब हो जाएंगी, क्योंकि 98% लुप्त हो जाएंगे, 2% स्पीसीज बचेंगे। ये मोस्ट सीरियस इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम, प्रॉब्लम बताई गई है इसके लिए, यानी कि पर्यावरण में जो ये चेंज हो रहा है ग्रीन हाउस गैस की वजह से, इसकी वजह से कुछ स्पीसीज परमानेंटली लॉस हो जाएँगे। जो लॉस स्पीसीज का होगा, ये ह्यूमन एंसेस्टर एंसेस्टर है जो जो पूर्वज है हमारे ह्यूमन के, जब से एग्रीकल्चर डेवलप हुई है, लगभग ग्यारह हज़ार साल पहले कृषि नहीं की जाती थी, उससे पहले ग्यारह हज़ार साल पहले ये एग्रीकल्चर कृषि करना डेवलप किया, फिर क्रॉप कल्टीवेशन किया। इसकी वजह से क्या है, बहुत सारे पॉपुलेशन, ह्यूमन की पॉपुलेशन इंक्रीज हुई। पहले लगभग वन मिलियन से लेके वन मिलियन में दस लाख होता है, तो दस लाख पॉपुलेशन थी जो अब लगभग seventy seven, seven, seven point seven, seven point seven billion हो रही है ये पॉपुलेशन। तो सेवन पॉइंट सेवन बिलियन जब पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गई है, इसकी वजह से लोग ज़्यादा एग्रीकल्चर कर रहे हैं, कृषि कर रहे हैं, उनमें से ग्रीन हाउस गैस निकलती है, जैसे पैडी कल्टीवेशन करने से सी एच फोर निकलता है, और एग्रीकल्चर जब ज़्यादा होगी तो इंडस्ट्री डेवलप होगी, रॉ मटेरियल को, एग्रीकल्चर के रॉ मटेरियल को कच्चा जो माल है उससे कुछ प्रोडक्ट बनाएंगे, वो प्रोडक्ट बनाएंगे तो ग्रीन हाउस गैस और निकलेंगी, इसकी वजह से और ज़्यादा स्पीसीज लॉस होंगे। तो इसका पॉसिबल इम्पैक्ट यानी कि प्रभाव, इफेक्ट क्या पड़ेगा, जो स्पीसीज हैं वो एक्सटिंक्ट हो जाएंगे, और क्रॉप जो पॉलिनेशन होती है स्पीसीज की वजह से, जैसे मच्छर है या तितली है जो क्रॉस पॉलिनेशन करती है, एक फूल से लेके दूसरे फूल पे जो लेके जाती है ये कुछ मतलब लिक्विड वगैरह, और फिर पॉलिनेशन होता है, ये पॉलिनेशन होना ये लॉस हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा बिल्कुल। वाटर का प्योरिफिकेशन भी लॉस हो जाएगा। इसकी वजह से क्या हो सकता है, जो और स्पीसीज है उनकी फूड चेन पे अफेक्ट पड़ेगा, उनका फूड भी ख़त्म हो जाएगा भाई साहब। जैसे मान लो अगर जो बड़े कीट हैं वो खाते हैं छोटे मच्छर को, और ये बड़े को खाते हैं फिर छिपकली वगैरह, जब ये छोटे वगैरह मच्छर ही मर जाएंगे तो इनका खाना कहाँ रहेगा, मछली वगैरह का, या फिर मान लो छिपकली वगैरह जो रहती है, इनका भी फूड चेन इफेक्ट हो जाएगा, प्रभावित पड़ेगा, इनको प्रभाव पड़ेगा इनसे भी। दूसरा जेनेटिक और कल्चरल वेरिएबिलिटी है जो, वो भी नष्ट हो जाएगी। इकोसिस्टम में देखो इंटायर चेंज हो जाएगा इकोसिस्टम में इनकी वजह से, क्योंकि जेनेटिक चेंज भी हो जाएंगे, जीन में भी चेंज हो सकते हैं, और कल्चरल जो वेरिएबिलिटी है, अभी जो डाइवर्सिटी है जो स्पीसीज की, वो खत्म हो जाएगी इसकी वजह से, यानी कि पूरे ह्यूमन वेलफेयर पे अफेक्ट पड़ेगा इसकी वजह से, जेनेटिक वेरिएबिलिटी की वजह से। तो यही था बस इसमें।